Hello friends, my name is Vijay. ये हमारा सेवेंथ ट्यूटोरियल है एक्सेल एडवांस लेवल का, जिसमें मैं आपको बताऊंगा डी मिनिमम के बारे में। तो देखिए डी मिनिमम क्या करता है, आपका कंडीशन के हिसाब से मिनिमम फाइंड आउट करता है। और इस ट्यूटोरियल में हम लोग क्या करने वाले हैं, जो प्रोडक्ट टेन थाउजेंड से ज़्यादा होंगे, जो मोबाइल टेन थाउजेंड से ज़्यादा में बिके होंगे, सेलिंग प्राइस एसपी मतलब सेलिंग प्राइस है और सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, तो उनका हम उसमें से हम सबसे मिनिमम निकालेंगे। तो देखिए ये हमें हमारा डाटाबेस है जिसमें फ़ोन, लैपटॉप और मोबाइल्स हैं, उनकी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दे रखी है। हम लोग क्या करेंगे, वो मोबाइल निकालेंगे जिनको, जिनकी सेलिंग प्राइस टेन थाउजेंड से बड़ी होगी और उसमें सबसे मिनिमम कौन सा होगा। तो देखिए यहाँ पर लिखेंगे is equal to D min, tab दबाएंगे और सबसे पहले हमें यहाँ पर दे रखा है डाटाबेस, तो सबसे पहले डाटाबेस सेलेक्ट करेंगे। इस तरीके से डाटाबेस हमने सेलेक्ट किया है। फिर दूसरी चीज़ है फील्ड, तो फील्ड हमारा क्या है, जिसमें नेम लिखा है एसपी। इस तरह से आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप डब-, डबल कोटेशन के अंदर लिख सकते हैं एसपी। इस तरीके से दो तरीके हैं। फिर कॉमा लगाएंगे और फिर क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया ये है कि प्रोडक्ट का नेम होना चाहिए मोबाइल और सेलिंग प्राइस होनी चाहिए टेन थाउजेंड से ज़्यादा। तो एंटर दबाएंगे तो देखिए फिफ्टीन थाउजेंड। अब हम चेक करते हैं अपना आंसर। तो देखिए मोबाइल, ये मोबाइल है, ये है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, टेन थाउजेंड से ज़्यादा है। और दूसरी चीज़ है, दूसरा मोबाइल यहाँ पर है सेवन थाउजेंड और लास्ट मोबाइल यहाँ पर है फिफ्टीन थाउजेंड। तो देखिए फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से मिनिमम क्या है आपका फिफ्टीन थाउजेंड। तो इस तरीके से आपका फिफ्टीन थाउजेंड आउटपुट में आ गया। अब देखिए यहाँ पर अगर आप प्रोडक्ट का नेम चेंज करते हैं, इसी तरह से लिखते हैं फ़ोन, तो देखिए आपका आउटपुट में भी चेंजेस आएंगे। फ़ोन, फ़ोन टेन थाउजेंड से बड़ा कौन सा है, एक ये है फिफ्टीन थाउजेंड, दूसरा फ़ोन है फोर्टी थाउजेंड का और तीसरा फ़ोन है सिक्सटीन थाउजेंड का। तो इन तीनों और दूसरा एक और फ़ोन है फिफ्टीन थाउजेंड का। तो मिनिमम कौन सा है फिफ्टीन थाउजेंड। अगर यहाँ पर आप कंडीशन में चेंज करते हैं, लिखते हैं ग्रेटर देन फिफ्टीन थाउजेंड या ग्रेटर देन लिखते हैं सिक्सटीन थाउजेंड, तो देखिए मिनिमम क्या है फोर्टी थाउजेंड हमारा मिनिमम है, क्योंकि सिक्सटीन थाउजेंड से सिर्फ दो ही फ़ोन बड़े हैं, एक, एक, एक ही फ़ोन बड़ा है, यह है फोर्टी थाउजेंड, यही वाला। ये हमारा कैलकुलेट नहीं होगा क्योंकि ये सिक्सटीन थाउजेंड है, सिक्सटीन थाउजेंड से ज़्यादा नहीं है। अगर यहाँ पर हम लिखते हैं सिक्सटीन थाउजेंड इस तरीके से, तो देखिए यहाँ पर आउटपुट में भी हमारे चेंजेस आ जाता। तो देखिए सेलेक्ट किए हुए एरे में से मिनिमम वैल्यू दे देता कंडीशन के हिसाब से। अब देखिए एक और तरीका है, इंसर्ट फंक्शन में जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे डी मिन, आपका देखिए यहाँ पर कैपिटल लेटर में दिखा है डी मिन, इसे ओके करते हैं और डाटाबेस सेलेक्ट करेंगे। डाटाबेस देखिए सबसे पहले तो आपका जिस डाटाबेस में आप सेलेक्ट करें उसी डाटाबेस में आप कंडीशन नहीं दे सकते, तो इसे यहाँ से हटाएंगे, इस सेल को सेलेक्ट करेंगे, इस सेल में आउटपुट लाएंगे, तो फिर जाएंगे इंसर्ट फंक्शन में, डी मिन को सेलेक्ट किया है हमने, ओके करेंगे। सबसे पहले देंगे डाटाबेस, डाटाबेस हमारा इस तरीके से हमने सेलेक्ट कर लिया डाटाबेस। दूसरी चीज़ है फील्ड, फील्ड हमारा एसपी है और क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया यहाँ पर से हम सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से। ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए sixteen thousand sixteen ten hundred आ गया हमारा आउटपुट में। इस तरीके से आप अपने डाटाबेस में मिनिमम वैल्यू कंडीशन के हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं डी मिन की हेल्प से। Thank you for watching this video, please subscribe my channel.